Hey everyone, welcome to BIOLOGYATEASE. बच्चों, आज के वीडियो में मैं आप लोगों को NTA या फिर एनएमसी द्वारा दी गई कोई रिसेंट अपडेट के बारे में नहीं बताने वाली हूँ, लेकिन हाँ, NTA एनएमसी ने NEET2024 का जो अपडेटेड सिलेबस रिलीज किया है उस अपडेटेड सिलेबस से रिलेटेड कुछ इन्फॉर्मेशन देने वाली हूँ बच्चों। एंड I am sure आप लोगों में से काफ़ी बच्चों को इस इन्फॉर्मेशन के बारे में ऑलरेडी पता होगा, काफ़ी यूट्यूब चैनल पर आप लोगों ने सुन भी लिया होगा, लेकिन मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बनती है कि जितने भी NEET एस्पिरेंट्स मुझसे जुड़े हुए हैं उन लोगों तक मैं ये इन्फॉर्मेशन पहुंचा सकूं। इट इज रिगार्डिंग BIOLOGY का अपडेटेड सिलेबस। अगर आप लोग NTA एनएमसी की जो अपडेटेड सिलेबस की पीडीएफ है उसे चेक करें, उसमें BIOLOGY का सबसे पहले morphology of flowering plants chapter check करें बच्चों, तो मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स से NEET के सिलेबस में जितने भी टॉपिक्स इंक्लूड करे हुए हैं उस टॉपिक के अलावा ये भी मेंशन किया हुआ है कि Practical Syllabus से भी NEET में क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। उसी तरीके से लोकोमोशन मूवमेंट में भी NEET के सिलेबस के जितने भी टॉपिक्स मेंशन करे हुए हैं पीडीएफ में, इसके अलावा ये भी मेंशन किया हुआ है कि Practical Syllabus से भी क्वेश्चंस आएंगे। तो morphology of flowering plants and locomotion movement, इन दोनों चैप्टर से Practical Syllabus से भी क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ये Practical Syllabus आपको कहां से मिलेगा, क्योंकि NCERT के बुक में तो प्रैक्टिकल्स मेंशन नहीं है। अगर आप लोग इन दोनों चैप्टर का फ्रंट पेज चेक करो बच्चों, तो वहां पर आप लोगों को एक क्यूआर कोड दिखेगा, जिसे अगर आप लोग स्कैन करें तो आप लोगों को सारे प्रैक्टिकल्स दिख जाएंगे जो कि NEET के सिलेबस में मेंशन करे हुए हैं। इस सिलेबस को ढूंढने में आप लोगों को मेहनत करने की जरूरत नहीं है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं आप लोगों को कुछ लिंक्स प्रोवाइड करा रही हूँ, उन लिंक्स के जरिए कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट आप लोग morphology of flowering plants plus locomotion movement के जितने भी प्रैक्टिकल्स आपके NEET2024 के सिलेबस में आ रहे हैं वो सभी प्रैक्टिकल्स की पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगी। और ना सिर्फ मैं आप लोगों को सिलेबस कंटेंट प्रोवाइड करा रही हूँ, बल्कि इस Practical Syllabus से रिलेटेड एमसीक्यूज की पीडीएफ भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को मिल जाएगी। तो आप लोग उस लिंक के जरिए सारी पीडीएफ्स को डाउनलोड करिए, आप लोग ये सिलेबस से रिलेटेड कंटेंट भी याद करिए और एमसीक्यूज भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। देखो बच्चों, पिछले 5 साल से जब से मैं यूट्यूब पर NEET preparation related videos upload कर रही हूँ, हर साल सिलेबस पीडीएफ में ये मेंशन रहता है कि मॉर्फोलॉजी ऑफ फ्लावरिंग प्लांट्स और लोकोमोशन मूवमेंट से Practical Syllabus से भी क्वेश्चंस आएंगे। लेकिन पिछले 5 सालों में मैंने किसी भी NEET के पेपर में Practical Syllabus से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन नहीं देखा। तो आप लोग प्लीज इस Practical Syllabus के चक्कर में अपना मेन NCERT बेस्ड कंटेंट को ना पढ़ने वाली गलती बिल्कुल मत करना। सबसे पहले आप लोग क्या करें, जो NCERT में सिलेबस दिया हुआ है, NCERT बेस्ड सिलेबस दिया हुआ है, पहले उसको स्ट्रॉन्ग कर ले। उसके बाद आपको लगता है पूरा सिलेबस मेरा हो गया है, तभी जाकर इस Practical Syllabus को एक बार रीडिंग कर ले। इसको ना भी पढ़े तो भी चलेगा, मैं गलत गाइड नहीं करूंगी आप लोगों को कि बिल्कुल भी मत पढ़ो। देखो कुछ नहीं कह सकते, हो सकता है इस साल इससे एक दो क्वेश्चन आ जाए, लेकिन सेफ साइड इसमें है कि पहले आप लोग वो सभी चैप्टर्स, वो सभी टॉपिक्स पढ़ ले जो कि NCERT में ऑलरेडी मौजूद है। अगर आप लोगों का 100% NCERT बेस्ड सिलेबस कंप्लीट हो गया है तभी जाकर इस Practical Syllabus को करें। और इस Practical Syllabus से रिलेटेड जितने भी एमसीक्यूज की पीडीएफ मैंने प्रोवाइड कराई है वहां से आप लोग एमसीक्यूज भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है बच्चों, इसके अलावा अगर आप लोगों ने अभी तक पीवाईक्यूज प्रैक्टिस करने के लिए कोई बुक परचेज नहीं करी है तो NTA NMC latest syllabus based previous 36 year questions practice करने के लिए आप लोग Oswaal Books की 36 years chapter wise topic wise solve papers की बुक यूज कर सकते हैं बच्चों। फिजिक्स, केमिस्ट्री, BIOLOGY तीनों सब्जेक्ट्स के लिए बुक अवेलेबल है।
इन बुक्स में आप लोगों को हर एक चैप्टर से टॉपिक वाइज NEET के प्रीवियस 36 ईयर क्वेश्चंस मिलेंगे। हर क्वेश्चन का डिटेल सोल्यूशन भी प्रोवाइड कराया हुआ है। आप लोगों को टॉपिक वाइज रिवीजन नोट्स भी प्रोवाइड कराए हुए हैं और सुपर क्विक रिवीजन करने के लिए हर एक चैप्टर का माइंड मैप भी प्रोवाइड कराया हुआ है। हर चैप्टर के शुरुआत में आप लोगों को ट्रेंड एनालिसिस भी दिया हुआ है कि पिछले 10 सालों में उस पर्टिकुलर चैप्टर के किन किन टॉपिक से NEET में क्वेश्चंस पूछे गए थे। इसी के साथ डिफिकल्ट टॉपिक्स को याद करने के लिए यूनिट वाइज नेमोनिक्स भी प्रोवाइड कराए हुए हैं। NEET 2023 और 2022 का सॉल्व पेपर भी आप लोगों को मिलेगा और NTA NMC latest syllabus plus latest paper pattern based आप लोगों को दो सैंपल पेपर भी प्रोवाइड कराए हुए हैं। तो NEET के प्रीवियस 36 ईयर क्वेश्चंस करने के लिए, सैंपल पेपर करने के लिए, सॉल्व पेपर्स करने के लिए और क्विक रिविजन करने के लिए आप लोग Oswaal Books की प्रीवियस 36 ईयर सॉल्व पेपर्स की बुक यूज कर सकते हैं बच्चों। इन बुक्स का लिंक मैं आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा रही हूँ। तो Practical Syllabus का लिंक भी आप लोगों को इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसी के साथ बायोलॉजी की प्रिपरेशन को सुपर स्ट्रॉन्ग करने के लिए बच्चों मेरे चैनल का प्लेलिस्ट सेक्शन जरूर चेक करिएगा, आप लोगों के लिए खजाना है ये। प्लेलिस्ट सेक्शन में मैंने आप लोगों की बायोलॉजी के हर एक यूनिट की प्लेलिस्ट बना दी है। हर एक यूनिट में दिए हुए हर एक चैप्टर के हर एक टॉपिक का मैंने क्विक रिविजन 59 सेकंड्स के शॉर्ट्स की फॉर्म में कराया हुआ है। तो आप लोग यहाँ से यूनिट वाइज प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। NCERT की हर एक लाइन का क्विक रिविजन कराने के लिए मेरी NCERT मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन वाली प्लेलिस्ट चेक करिएगा। पूरा फ्रॉग टॉपिक मैंने 14 शॉर्ट्स के फॉर्म में पढ़ाया हुआ है, तो फ्रॉग वाली प्लेलिस्ट जरूर चेक करिएगा। इसके अलावा बच्चों मेरे कम्युनिटी पोस्ट सेक्शन में मैं लगातार हर डेढ़ से दो घंटे के गैप में आप लोगों को क्वेश्चंस प्रोवाइड करा रही हूँ, तो उन क्वेश्चंस के पोल्स में भी एक्टिवली पार्टिसिपेट करिएगा। मेरा जो नया यूट्यूब चैनल है BIOLOGYATEASE शॉर्ट्स नाम से, इसके कम्युनिटी पोस्ट सेक्शन में भी मैं आप लोगों को बायोलॉजी के चैप्टर वाइज क्वेश्चंस प्रैक्टिस करवा रही हूँ, तो वहां से भी क्वेश्चंस प्रैक्टिस करिए। और बायोलॉजी के हर एक टॉपिक का क्विक रिवीजन करने के लिए इस नए चैनल पर मैं आप लोगों को क्विक रिवीजन नोट्स भी प्रोवाइड करा रही हूँ, तो उन कलरफुल पोस्टर्स के जरिए बायोलॉजी के टॉपिक वाइज क्विक रिविजन भी करिए। मेरे टेलीग्राम चैनल BIOLOGYATEASE से भी जुड़े रहिएगा, जहां पर आप लोगों को बायोलॉजी के हर एक चैप्टर, बायोलॉजी के हर एक यूनिट, बायोलॉजी के फुल सिलेबस से रिलेटेड खूब सारे questions completely free of cost मिलेंगे। तो मेरे टेलीग्राम चैनल BIOLOGYATEASE, मेरे यूट्यूब चैनल BIOLOGYATEASE और मेरे new YouTube channel BIOLOGYATEASE short से जुड़े रहो और अपनी बायोलॉजी की प्रिपरेशन सुपर स्ट्रॉन्ग करो। आप लोगों के बायोलॉजी के Practical Syllabus की पीडीएफ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, उस Practical Syllabus से रिलेटेड एमसीक्यूज की पीडीएफ भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। NEET2024 की Form Filling प्रोसेस की वीडियो चैनल पर ऑलरेडी अपलोडेड है। किसी बच्चे को अभी भी फॉर्म फिल करने में दिक्कत आ रही है तो मेरी इन वीडियोस को भी जरूर चेक करिएगा। Thank you so much for watching this video and stay tuned for upcoming videos. Thank you.